Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. BPSC TRE 3 का एग्ज़ाम जो रद्द हो गया था पेपर लीक की वजह से, दोबारा से परीक्षा कब होगी, ये सवाल हज़ारों छात्रों का है। कल मैंने आपको एक अपडेट दिया था BPSC TRE 3 exam के बारे में। मैंने आपको बताया था कि कल छात्र बीपीएससी ऑफिस पर पहुंचे थे और वहां से छात्रों को ये जानकारी मिली है कि अभी तक एग्ज़ाम सेंटर डिसाइड नहीं हुए हैं और यहाँ पर बीपीएससी के अधिकारियों द्वारा कुछ भी साफ नहीं बताया जा रहा है। बस वो इतना कह रहे हैं कि जल्द ही वेबसाइट पर नोटिस आएगा और चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। लेकिन ये जानकारी मिल चुकी है कि अभी एग्ज़ाम सेंटर फाइनल नहीं हुए हैं। सारे जो अधिकारी हैं दोस्तों, चुनावों का समय है, आप सबको पता है, एक जून को सातवें चरण का मतदान होना है जो अंतिम है, और चार जून को फिर नतीजे आ जाएंगे लोकसभा चुनाव के। तो सारे अधिकारी कर्मचारी सब चुनाव में व्यस्त हैं, कुछ भी अभी एग्ज़ाम को लेकर कार्रवाई नहीं हो पा रही है। और यही कारण है कि जो टेंटेटिव डेट्स बीपीएससी ने घोषित किए थे दस ग्यारह बारह जून वाला, उसमें परीक्षा होने की जो संभावना है वो बिल्कुल ना के बराबर है। कल ही मैंने आपको बताया था कि परीक्षा आपका दस ग्यारह बारह जून वाला जो डेट है उसमें नहीं हो पाएगी। और कल छात्रों ने ये सवाल भी पूछा था तो अधिकारियों द्वारा भी यही बताया गया कि वो टेंटेटिव डेट्स थे, कोई वो कन्फर्म हंड्रेड परसेंट डेट नहीं था, तो वो डेट चेंज होने वाला है, ये जानकारी निकल कर आ रही है। इसके बाद बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि आप बीस जून को परीक्षा हो जाएगी, क्योंकि बीस जून को लेकर आपने देखा होगा न्यूज़ एटीन के माध्यम से खबर निकल कर आई थी कि बीस जून से परीक्षाएं होंगी TRE 3 की। तो बीस जून को लेकर भी कोई स्पष्ट जानकारी नहीं दी गई और ये बताया गया बीपीएससी के द्वारा कि हमने कोई बीस जून को लेकर नोटिस नहीं जारी किया है। मीडिया के हवाले से खबर है, आप लोग वेट करिए, जल्द ही नोटिस बीपीएससी की वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। आज दोस्तों जो नई जानकारी, जो नई अपडेट निकल कर आई है वो आप जान लीजिए। परीक्षा को लेकर इंपॉर्टेंट जानकारी ये निकल कर आई है कि बहुत ही जल्द बीपीएससी और शिक्षा विभाग के बीच एक महत्वपूर्ण बैठक होगी परीक्षाओं को लेकर, ठीक है। तो ये बैठक चांसेस हैं कि 5 जून को होगा। 4 जून को नतीजे आने के बाद 5 जून को एक इंपॉर्टेंट बैठक होने जा रही है, 5 या 6 जून मानकर चलिए, जिसमें बीपीएससी और शिक्षा विभाग के अधिकारी होंगे और परीक्षा तिथियों को लेकर फाइनल निर्णय लिया जाएगा। तो अभी तक फाइनल कोई डिसीजन नहीं हुआ है, तो आप सोच सकते हैं कि कैसे 10 11 जून को या 12 जून को परीक्षा होगी। कम से कम 15 दिन 20 दिन लगते हैं तैयारी करने में, सारी चीज़ें फाइनल करने में, सेंटर डिसाइड करने में, एडमिट कार्ड आपका प्रिपेयर करने में दो तीन दिन तो आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ही समय दिया जाता है। तो ऐसे में दोस्तों जो चांसेस हैं ज़्यादा कि आपकी परीक्षा आपकी जून एंड यहीं तो जुलाई में कराई जाएगी, या तो जून के अंतिम सप्ताह में हो जाए, नहीं तो जुलाई में हो जाएगा। बहुत ज़्यादा परीक्षा आगे आपका नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि TRE 4 भी होना है अगस्त में, चौबीस अगस्त से TRE 4 की परीक्षाएँ होनी है। तो जुलाई में उसका भी नोटिफिकेशन जारी होगा, विज्ञापन जारी होगा, आवेदन लिए जाएंगे, फिर उसका एग्जाम सेंटर बनेगा, एडमिट कार्ड वगैरह सारी चीज़ें, उसकी भी तो तैयारी करनी है। तो यदि TRE 3 की परीक्षा में ज़्यादा डिले हुआ तो TRE 4 भी डिले हो जाएगा। और बीपीएससी की पूरी कोशिश है कि TRE 4 ससमय हो जाए, उसके एग्ज़ाम कैलेंडर में कोई हेरफेर ना हो। ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी देख सकते हैं आप, अपडेट नहीं है TRE 3 को लेकर, तो इतना अचानक से आपकी परीक्षा 10, 11 या 12 जून में नहीं हो रहा है। बाकी आप लोग तैयारी करते रहिए, कोई ऑथेंटिक अपडेट और आएगी तो जानकारी मैं दूंगा। जुड़े रहिएगा हमारे साथ, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.